It's the battle of sardars right here in Amritsar constituency. We have with us Bikram Singh Majitya. Sir, आज तक मैं आपका स्वागत है. सीधा आप से बात करते हैं. आज नवजोट सिंग सिद्धू ने एक open challenge दिया है. कि आप में दम हैं, तो आप एक constituency से लड़ें, Amritsar इस से लड़ें. नवजोट सिंग सिद्धू का थोड़ा जो दमाकी संतूलना हिल गया. Constitution हमको अधिकार देता है. मैं दो से लड़ू, मैं तीन से लड़ू, मैं ना लड़ू. उनका कोई none of its business. वो ये देखें कि उन्होंने अपनी हार, कैसे हार से बचना है. ये लोग, जो उनको जिताते थी हम, सब, आज आप इनका प्यार देख रहे हैं. कुछ कहाँ से राज जो कॉंग्रेस के साथ थे, उन्होंने आपको जोइन किया है? जो जमांदरू कॉंग्रेसी थी, वो बाउन कॉंग्रेसमन, आज वो एक नहीं, रोज मेरे को जोइन कर रहे है, रोज, एवरी डे मैं तरे लोगों को जोइन नहीं किरा सक रहा हूँ. मेरे को ये मानना है कि भगवान की कृपा से, गुरू के अशीरवाज से, जीत यहां पे बहुत बड़ी लोगों की होईगी, क्योंकि इन लोगों के साथ नवजोज सिंग सिद्धू ना उनके लिए कभी अवेलिबल थे, और ये उनके घर को ही जाता था तो दरवाजे बन बड़ा अरूप उनकी करफ से, ये शरींच साब हैं, ये बाटिया साब है, जोनों ने और ओल्ड कांग्रिसमन ये बताएंगे आपको, जब ये घर जाते थे तो क्या कहते थे, क्या कहते हैं, जब से हम पैदा हुए हैं, बच्चे के जब पैदा था ने, बच्चा पैदा कांग्रस से, कांग्रसी वरकल को बोलता है, ओठ ते चल, हुन सारी इस कॉंसिचंसी, अनुदा दिभी ओठ ते चल, उनका बड़ा आरोब आप से, आप पर ये है, क्या आप काला धन कमाते हैं, काला धन्दा कर, ऐसे आया, कैरेक्टर लेस आदमी से मेरे को कैरेक्टर सर्ट कि जरूरत नहीं है, लोग फैसला करें, लोगों की कचैरी सब से उपर, भगवान की कचैरी उस से उपर, वो फैसला कर देंगे और मेरे पे इतना नुक्सता, तो फिर साथ मेरे पास क्यों आता है, 2007 में, नौ में क्यों आया, जब अपनी गर वाली को बारा में इस अलके से लड़ा होनी थी, तब क्यों आके अधर स्टेजों में बोला मेरा चोटा भाई, इसलिए वो उसकी आदत है कि मेरे को चाहिए मुक मंतरी की कुर्ची, अब कांग्रेस ने तो देनी नी, जो राहुल गांदी को पपू कह सकता था और अब पापा बना सकता है, या सोनिया को म मुन्नी से सोनिया मना सकता है, सोनिया से मुन्नी बना सकता है, ड्क्टर मन मोहन सिंग जी पा रहे, यह कह सकता है कि यह मौन मोहन सिंग है, ना यह सरदार ना यह सरदार, वो कुछ कर सकता है, वो करदार की बात करेगा. Will you be the giant slayer? sir I am nobody to decide that I am a humble seva-dar of the people of this area I am committed because they want the people of this area wanted me to fight I am honoring their wishes the people will so decide I have no egos like him I am with one final question drugs is a big issue there are allegations against you are you camping again campaigning against me absolutely who's making these allegations against me nobody else but Navjot Sidhu you ask these people for five years he's been in government here he's been the minister he's been the PPCC president ask them has the drugs increased or decreased it was he was posting officers people around him were selling drugs ask all of them and they will give you an answer do you think it's an issue for what he's saying people don't even bother about what the motor mouth is saying anymore thank you so much for speaking with us Bikram Singh Majid here speaking to India today with camera person Chandi Ram this is Kamaljit Sandhu in Amritsar East for India today you